हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज हमें एक्स्प्लेन करने वाले हैं Resident Evil 4 मूवी की स्टार्टिंग में हमें 21 सदी की सबसे फेमस कमपनी अमरेला कॉर्परेशन के बारे में पता चलता है अमरेला कॉर्परेशन बहुती बड़ी और सक्सेस्फिल कमपनी बन चुकी थी लेकिन इस सक्सेस के पीछे का रीजन यह था कि यह कमपनी illegal धंदों से profit कमाती थी इतना पैसा कहां से आता है यह इस कमपनी के ज़्यदातर employees को भी नहीं पता था सिर्फ कुछ main employees को छोड़ कर अब क्योंकि अमरेला कॉर्परेशन की building बहुत बड़ी थी तो इसे एक शेहर के नीचे बनाया गया था इस लैब की खासियत यह थी कि इसे एक सूपर कंप्यूटर के दवारा कंट्रोल गिया जाता था जिसका नाम red queen है फिर हम एक शेक्स को देखते हैं जो की लैब से कुछ sample निकार रहा होता है जिन में कुछ blue virus और green anti virus होते हैं और ये काम वो बहुत ही साबधानी से कर रहा था लेकिन जाते जाते वो एक blue color के virus को वहीं पर फेंकर तोड़ दाता है और वह virus हावा के जरिये पूरी लैब में फेलने लगता है फिर हमें एक आदमी दिखाया जाता है जो कहीं पर जा रहा था रास्ते में ही उसके साथ एक आदमी टकरा जाता है और उसकी ड्रिंक उसके उपर ही गिरा देता है फिर वो आदमी उसे सौरी बोड़ने के लिए कहता है लेकिन वो नहीं सुनता और वो कुछ लोगों के साथ एक लिफ्ट में चला जाता है लेकिन लिफ्ट अचानक से बंद हो जाती है फिर हमें उस लैब के डाव को दिखाया जाता है जो कि उस वाइरस की स्मेल को सूंकर भौकने लग जाते है और फिर रेड कुविन को उस वाइरस के बारे में पता चलता है कि वह वाइरस हवा के जरियल पूरी लैब में फैल रहा था तो रेड कुविन एक अलारम सेट करती है और पूरी लैब को सील कर देती है सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं और उन सभी लैब में पानी भरने लग जाता है जिस पर एक औरत कैमरे की तरक देखकर चिलाती है कि यहाँ कोई आग नहीं लगी है पानी को बंद कर दो लेकिन पानी बंद नहीं होता एक एमपलॉई उसे आकर कहता है कि सारे डोर लॉक हो चुके हैं हम यहाँ से नहीं निकल सकते हैं लेकिन हमें यहाँ ज़दी से निकलना होगा नहीं तो हम यहीं पर मारे जाएंगे तो दूसरा एमपलॉई वहां रखी कुलहाडी लाकर शीशे के उपर मारने लगता है अब हमें लिफ्ट का सीन दिखाया जाता है जहां से एक लड़की बाहर आना जाती है लेकिन रेड कुईन लिफ्ट की ब्रेक को फैल कर देती है और उसे मार डालती है सीन चेंज होता है और हमें एक लड़की दिखायी जाती है अमरे में आती है जहां उसे एक पिक्चर दिखाई देती है जो कि एलस की शादी की पिक्चर थी लेकिन उसे याद नहीं होता कि उसकी शादी कब हुई है तभी उसे किसी के यहां होने का एहसास होता है और तभी एक आदमी वहां आता है जिसका नाम मैट था और मैट कहता है क कि मैं एक पुलिस वाला हूँ और मैं तुम्हें यहां पर बचाने आया हूँ। इतनी देर में कुछ और सॉलजर वहां पर आ जाते हैं और वो इन दोनों को पकड़ लेते हैं। उन्हें पकड़ कर अमरीला कॉर्परेशन की ट्रेंड में ले जाते हैं जहां उन्हें एक और अदमी वेहोश मिलता है जिसका नाम स्पेंस था लेकिन उसे भी कुछ याद नहीं आ रहा होता जैसे कि एलिस को कुछ भी याद नहीं था और स्पेंस वही इनसान है जो एलिस के साथ उसकी वेडिंग पिक्चर में था स्पेंस को देखकर एलिस को कुछ विजन आ रहे होते हैं जो कि उसकी वैडिंग के विजन थे वो लैब में पहुंच चुके हैं लिस सीनिय सोलजर को गन पॉइंट पर लेकर पुछती है कि आखर यहां पर चल क्या रहा है वह सोलजर कहता है कि तुम्हारी कोई खाल के शादी नहीं हुई है वह सादी फेक है जोकि सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए है ताक कि किसी को भी यह पता न चले तुम लोग का काम वहां की रक्षा करना था और अलिस को ये भी बताता है तुन्हें तुम्हें जहां से पकड़ा था वहां से हम अमरीला कॉर्पर को चलाने वाले सूपर कंप्यूटर रेड कुईन ने वहां के सारे इंप्लाई को माड़ा और अब हमें वहां जाकर रेड कुईन को बंद करना होगा अब वह एक अजीब सी जगह पर पहुंच जाते हैं जहां वह सीनियर सोलजर कहता है कि इस जगह को अच्छे से चेक करो क्य है जो एक दर्वाजे को हैकर के उसका लॉक खोल देता है और वह उस दर्वाजे के अंदर जाते हैं वह दर्वाजा अपने आप ही बंद हो जाता है जिस पर एक सोलजर कहता है कि दर्वाजा रेड कुईन ने बंद कर दिया है लेकिन वह लोग आगे बढ़ जाते हैं और आ आफिसर उस दरवाजा को खोलने की कोशिश कर रहे होते हैं जिस पर एलिस कहती है कि जल्दी करो वह लोग खत्रे में हैं लेकिन रेड क्यूइन उस कमरे के सिक्यूरिटी सिस्टम को आउन कर देती है इस वजह से वहां के लेजर वैपन एक्टिवेट हो जाते हैं और वो एक लेजर वैपन आखरी बचे सीनियर सोलजर की और बढ़ रही होती है जिस दोरान वह लेजर का शेप चेंज कर लेती है और उस सीनियर सोलजर को कई टुकड़ों में काट देती है और वो सारे सोलजर वहीं पर मारे जाते हैं तरफ वो हैकिंग ऑफिसर उस लेजर वैपन को बंद करने में काम्याब हो जाता है लेकिन अब इसका कोई फाइदा नहीं था क्योंकि वह सारे सोलजर मारे गए थे। पैलिस और वह सोलजर फैसला करते हैं कि वह खुद जाकर रेड क्वीन को बंद करेंगे। रेड क्वीन के कमरे में जाकर उसे बंद करने का प्रोसेजर शुरू कर देते हैं जिस दोरान रेड क्वीन का होलोग्रेम एक बच्ची की रूप में उनके सामने आता है और वह उन्हें खुद को बंद ने करने के लिए कहता है और कहती है कि अगर तुमने मुझे बंद किया तो इलेक्टरिशिटी बंद हो जाएगी तुम लोग यहीं वो फस जाओगे और मारे जाओगे ना कहते ही वह आफिसर रेड क्वीन को बंद कर देता है दूसरी तरफ वो फीमल आफिसर रेड, मैट और एक और सोलजर उनका इंतजार कर रहे होते हैं लेकिन तब ही उन्हें वहाँ कुछ आवाजे सुने देती हैं जिन्हें देखने के लिए रेड वहाँ पर जाती है वहाँ उन्हें कमपनी की एक इंपलॉईद मिलती है जो की डूर ओपन होने की वज़ा से बाहरा चुकी थी रेड उसे देखकर उसके पास जाती है लेकिन रेड को नहीं पता होता कि अब वो उस वाइरिस के कारण जॉंबी बन चुकी है और वो रेड पर हमला कर देती है जिसके बाद वह उसके हाथ पर काट लेती है रेड चिला कर अपने साथी को बुलाती है और दूसरा आफिसर आकर उसे बचाता है इतने में ही एलिस और वो हैकिंग आफिसर वहाँ पर आ जाते है और रेन्ट उनसे पूचती है कि हमारे बाकी साथी कहां पर है तो वो हैकिंग आफिसर उन्हें बताता है कि हमारे बाकी साथी लेजर वैबन की वज़ा से मारे गए तो वह लोग आगे बढ़ने लगते हैं और वह देखते हैं कि उन्हें चारों और से जॉंबीज ने घेर रखा है वह उन पर गोलियां चलाते हैं और उन्हें मारने की कोशिश करते हैं लेकिन वह मर नहीं रहे होते हैं उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है कि यह लोग मर क्यों नहीं रहे तबी एक गोली एक टैंक पर जाकर लगती है जिस वज़ा से वहाँ पर बलास्ट हो जाता है और वह लोग उन जॉंबी से दूर भागने लगते हैं लेकिन तबी कुछ जॉंबी उनके एक आफिसर जेडी को पगड़ लेते हैं और बाकी लोग वहाँ से भागने का रास्ता ढूंडने लगते हैं लेकिन किसी कारण से एलिस उनसे अलग हो जाती है और बाहर निकलने का रास्ता ढूंडने लगती है लेकिन तबी वहाँ एक टॉग आ जाता है जो कि अब एक जॉंबी बन चुका था और वह आलस पर हमला करने लगता है लेकिन एलस दूसरे कमरे में जाकर छुप जाती है जहां पर एक और जॉंबी उस पर हमला कर देता है लेकिन वह उसे अपनी fighting skill से मार देती है और उसके पास से एक उसकी पिस्टल ले लेती है जब वो उस कमरे से बाहर आती है आ जाती है जो कि अब एक जोंबी बन चुकी थी मैट पर हमला कर देती है जिसके बाद एलिस उसे सही वक्त पर आकर बचा लेती है फिर मैट एलिस को बताता है कि ये मेरी सिस्टर है और वह दोनों मिलकर अमरेला कॉर्परेशन के इलेगल धंदों के खिलाफ सबूत इकठा कर रहे थे ताकि वह इन दंदों को बंद करवा सकें और मेरी बहन का साथ इस कंपनी की एक और सिक्यूरिटी ऑफिसर दे रही थी लेकिन फिर हुआ यूं कि इस लैब में किसी ने टी वाइरस फैला दिया और बाकियों के साथ मेरी सिस्टर भी जॉंबी बन गई लेकिन मैट यह बात नहीं जानता था कि वह जिस आफिसर की बात कर रहा है वो और कोई नहीं बलकि एलिस ही थी जो कि उसकी बहन की इस काम में मदद करने वाली थी लेकिन एलिस उसे ये बात नहीं बताती कि वो उसकी बहन को जानती थी फिर वो बाकियों से मिल जाते हैं और एलिस कहती है कि हमें Red Queen को दुबारा से On करना होगा वही है जो हमें यहां से निकालने में हमारी मदद कर सकती है फिर वे Red Queen को On कर देते हैं जिसके बाद Ellis Red Queen से पूछती है यह लोग मरते क्यों नहीं फिर Red Queen विंज से बाहर जाने का रास्ता पूछती है जिस पर रेड कुईन कहती है कि मैं तुम्हें बाहर जाने का रास्ता तो बता दूंगी लेकिन तुम उन लोगों को लेकर बाहर नहीं जा सकते जो कि इनफेक्टेड है फिर रेड कुईन उन्हें रास्ता बता देती है वह एक अं उन जॉम्बी के बीच में फ़स जाता है जिस पर एलिस रेंड को कहती है कि वह उस आफिसर को बचाने की कोसिश करे लेकिन वो अच्छे से निशाना नहीं लगा पारही होती फिर एलिस एक ही बार में सबी जॉम्बी को हटा कर उस आफिसर को बचा लेती है लेकिन वह आफिसर फिर जॉंबी इसके बीच में फस जाता है जिस पर वह बाकियों लोगों को कहता है कि तुम जाओ और बाकियों लोगों को ना चाहते होए भी वहां से जाना पड़ता है बाहर आने के बाद एलिस को याद आता है कि इस वाइरस का एंटीडोट भी है जिसे लगाने के बाद वह है रेन को बचा लेगी फिर वह एंटीवाइरस को ढूंदने लग जाती है लेकिन उसे एंटीवाइरस नहीं मिलता जो ये सोचकर हैरान हो जाती है कि एंटी वाइरस को तो यहीं पर होना चाहिए था तो वो कहां गया अब मैट पूछता है कि तुम वाइरस और एंटी वाइरस के बारे में कैसे जानती हो तो फिर एलिस को अपने राज खोलने पड़ते हैं और वो बताती है कि मैं ही वो आफिसर हूँ जो तुम्हारी बेहन को एंटी वाइरस लाकर देने वाली थी ताकि तुम अमरेला कॉर्परेशन के इलीगल धंदों को बंद करवा सको स्पेंस को भी याद आ जाता है कि वही वो चोर है जिसने वो एंटी वाइरस चुराए थे और उस वाइरस को पूरी लैब में फिला दिया था और वो जल्द बाजी में एक एंप्लॉई से भी टकराया था और रुका भी नहीं था वहां से तो वो बचकर निकल जाता है ट्रेन में जाकर बेहोश हो जाता है जहां वो उन ओफिसर को मिला था और उसकी मेमरी लॉस्ट हो गई थी अब वो एलिस को अपना साथ देने के लिए कहता है लेकिन एलिस मना कर देती है जिस वाज़ा से स्पेंस उन लोगों को गन प वायरेस रखा हुआ था स्पेंस वह एंटी वायरेस लगाने ही वाला होता है कि तभी वहां पर एक लीकर मॉंस्टर आ जाता है जो की अमरेला कॉर्परेशन ने बनाया था और ये लीकर जितना इंसानों का खून पिएगा उतना ही तरनाक और खुंखार होता जाएगा अमर रेड क्विन कहती है तुम्हारे साथ रेन है जो कि इनफेक्टिड है अगर तुम इसे मार दो तो मैं दरवाजे को खोल दूँगी लेकिन एलिस क्विन को मना कर देती है इसके बाद रेड क्विन फिर से आफ हो जाती है जिसे कि उस हैकिंग आफिसर ने आफ किया था जो कि किसी तरह से उन जॉंबी से बचकर बाहर आ जाता है और उन्हें वहाँ से बाहर निकालता है और वो लोग ट्रेन में चड़कर वहाँ से निकलने लगते हैं एलिस रेन और उस हैकिंग आफिसर को एंटी वायरस लगाती है लेकिन वह क्रीचर उनका पीछा करते करते ट्रेन पर भी आ जाता है और मैट को अपने पंजों से घायर कर देता है और फिर वो उस हैकिंग आफिसर को मार देता है फिर हम देखते हैं कि रेन भी जॉंबी बन गई थी क्योंकि एंटी वायरस को लगाने में बहुत देर हो चुकी थी और वह मैट पर हमला कर देती है और मैट उसे सिर पर गोली मार कर मार देता है फिर एलिस उस क्रीचर की जीब में एक पाइप घुजा देती है जिस कारण वह ट्रेन के नीचे लटक जाता है और ट्रेन की स्पीड बहुत तेज होने के कारण वह क्रीचर नीचे गिसरते हुए उसमें आग लग जाती है और वह वही पर मारा जाता है जिसके बाद वह दोनों बचकर बहार आ जाते हैं और एलिस देखती है कि मैट का घाव अब बढ़ने लगा था जिस पर वह उसे एक अंटिवारिस लगाने वाली होती है कि तभी अमरेला कॉर्पोरेशन के कुछ लोग वहाँ पर आ जाते हैं और वह एलिस को पकड़ लेते हैं और हॉस्पिटल ले जाते हैं यह देखने के लिए कि कहीं ये भी इंफेक्टिट तो नहीं है और वो मैट को अपने एक्सपेरिमेंट के लिए अपनी लैब में ले जाते हैं और वो लोग कहते हैं कि एक और टीम को तयार करो जो कि अच्छे से देखकर आएगी कि आखिर अंदर हुआ क्या था और फिर हम एलिस को देखते हैं कि स्ट्रेचस के साथ बंदी होती है वो खुद को नंसे अज़ाद करती है और डॉर लोकी डिवाइस को शाट सर्कुट करके खराब कर देती है और ब्लोक को खोल देती है और वहां से बाहर आ جाती है लेकिन बाहर आने के बाद वह देखती है कि वो वाइरस अब पूरे शहर में भैल चुका था जिसके बाद गाड़ी से एक शौटगन उठाती है और मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है और अगर ये वीडियो आपको जरा सी भी अच्छी लगी तो इसे लाइक और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करिएगा